When star falls into the sky.
Hello friends, welcome back to my channel. Friends, इस बार मैं कोई प्लांट के वीडियो आपके साथ शेयर नहीं करूंगी। इस बार मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मैंने इस बार शिवरात्रि कैसे मनाई। तो सबसे पहले तो मैं शिवरात्रि के दिन सुबह पाँच बजे उठकर नहा धोकर घर पर ही shivling बनाने की तैयारी की मैंने। shivling बनाने के सामग्री में सबसे पहले ली मैंने आटा। जी हाँ फ्रेंड्स, ये वही आटा है जिसका हम रोटी बनाकर खाते हैं। और लिया है मैंने ये कच्चा गोबर। ये देखिए, हम जहाँ से दूध लेते हैं वहीं से मैंने ये कच्चा गोबर मंगाया है। और इसका बगल में रखा है ये गुड़, ये देखिए। और यहाँ पर मैंने लिया है ये सतनाजा। यहाँ सात प्रकार के अनाज हैं। और यहाँ पर लिया है मैंने ये भस्म, यानी कि हम लोग आम बोलचाल की भाषा में राख भी बोल सकते हैं। इस तरह के सूखे हुए गाय के गोबर को लकड़ी का साथ जलाकर मैंने ये भस्म तैयार किया है। इसके साथ साथ अगर मैं सूखा हुआ धतूरा का भी भस्म जुगाड़ कर पाती तो बहुत बढ़िया रहता फ्रेंड्स, पर कोई बात नहीं, भोलेनाथ ने इतना भी सामग्री मेरे लिए जुगाड़ करवा दिया, यही मेरे लिए काफ़ी है। और नेक्स्ट सामग्री है मेरा दो सफ़ेद फूल। और नेक्स्ट लिया है मैंने ये मक्खन। मैंने इसे गाय के दूध से घर पर ही बनाया है फ्रेंड्स। और अभी मैं दिखाती हूँ आपको, ये देखिए ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, ये देखिए। तो मैं इसे थोड़ा सा ऐड कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, मैं ये जो कुछ भी कर रही हूँ मैं अपने मन मर्जी से नहीं कर रही हूँ। मैं आध्यात्मिक गुरु पवन कुमार सिन्हा के कहे अनुसार करने की कोशिश कर रही हूँ। और मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ ये शुद्ध मिट्टी। ये कोई पॉल्यूशन वाला एरिया का मिट्टी नहीं है फ्रेंड्स, ये ऐसे जगह की मिट्टी है जहाँ पर गौ माता चरती हो। उसके बाद सबसे लास्ट पर मैंने गंगा जल ऐड किया। उसके बाद धीरे धीरे मैंने ओम नमः शिवाय कहते हुए सारे सामग्री को मिक्स करना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद क्या था, मैंने धीरे धीरे ओम नमः शिवाय कहते हुए shivling बनाना स्टार्ट कर दिया। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैंने उपवास यानी कि व्रत रखा है, फास्टिंग रखा है। और, और फास्टिंग को तो पंडित जी ने तोड़ने के लिए आ, कल दस बजे के बाद ही कहा है। कल यानी कि नौ तारीख को दस बजे के बाद फास्टिंग तोड़ने के लिए कहा है। आठ तारीख को शिवरात्रि है तो नौ तारीख के दस बजे के बाद आप उपवास को तोड़ सकते हो, ऐसे मुझे पंडित जी ने कहा है। इसे मैं किस तरह से विसर्जित करती हूँ, कहाँ पर विसर्जित करती हूँ, इसका सब डिटेल वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी, तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिएगा। मुझे ये shivling बनाने की मैं एक्सपर्ट तो नहीं हूँ, पर जैसे भी बना रही हूँ मैं श्रद्धा से बना रही हूँ। और ये देखिए बन करके तैयार हो गया है मेरा प्यारा shivling. उसके बाद मैं घर पर धूप अगरबत्ती करने के बाद मंदिर पहुँची। मंदिर पहुंचकर सबसे पहले तो मैंने shivling की पूजा की। shivling का पूजा का वीडियो मैं बनाना भूल गई फ्रेंड्स, इसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। उसके बाद मैंने अपने शिव जी के साथ ढेरों सारी बातें किए।
जी हाँ फ्रेंड्स, मैं जब भी मंदिर जाती हूँ बिल्कुल अपने दोस्त की तरह भगवान जी से सारी बातें शेयर करती हूँ। तब तक बाकी के श्रद्धालुओं का भी आना शुरू हो गया और इस तरह से एक के बाद एक श्रद्धालुओं का आना शुरू हो गया और पंडित जी बिल्कुल तिलक लगाने और उन्हें प्रसाद देने, रक्षा सूत बांधने में बिजी रहे। और फ्रेंड्स, आपको तो पता है श्रद्धालु आते हैं तो अपने अपने श्रद्धा के अनुसार फल फूल प्रसाद वगैरह चढ़ाते हैं। shivling से रिलीज़ होने वाली पॉजिटिव एनर्जी को श्राद्ध सारे श्रद्धालु को मिल सके और आने वाले आगे के श्रद्धालु जो है प्रॉपर shivling पर फल फूल प्रसाद वगैरह चढ़ा सके, इसके लिए मैं ये फल फूल प्रसाद वगैरह दिन भर हटाने का काम करती रहती हूँ। मंदिर के अंदर अब काफ़ी भीड़ जम चुका है। यहाँ से मैं फल फूल को एक ही बकेट में मंदिर के अंदर से ले जाती हूँ क्योंकि जगह काफ़ी कम है, दो बकेट नहीं डाल पाएंगे मंदिर के अंदर। और बाहर ले जाकर फल को अलग बकेट और फूल की अलग बकेट करती हूँ। फल को मैं पंडित जी के पास रख देती हूँ। श्रद्धालु को तिलक के बाद पंडित जी इस, इस फल को प्रसाद के रूप में श्रद्धालु को देंगे। और श्रद्धालु के जलाए गए अगरबत्ती को मैं इस तरह से इकट्ठा करती हूँ, नहीं तो अगरबत्ती इतने ज़्यादा इकट्ठा हो जाते हैं कि नए श्रद्धालु जो आते हैं उसके लिए कोई मतलब, अ, जलाने के लिए जगह ही नहीं रहता अगरबत्ती। और बुझे हुए दिए को भी मैं इस तरह से इकट्ठे करती हूँ। जो दिए जल रहे हैं मैं उसे जलने देती हूँ। और ये जो अगरबत्ती मैंने इकट्ठे किए हैं मैं इसे ले जा रही हूँ हवन कुंड में डालने के लिए। दिए को मैं इस तरह से अलग जगह रख देती हूँ और ये अगरबत्ती को जो है मैं हवन कुंड में डाल देती हूँ ताकि कोई भी श्रद्धालु के पाँव के नीचे ना आ जाए। और बुझे हुए दिए को मैंने इस तरह से मंदिर के साइड में रख दिया है। तकरीबन शाम के साढ़े तीन से लेके साढ़े चार के बीच में मंदिर की मैं साफ़ सफाई करना शुरू कर देती हूँ ताकि शाम के पूजन के लिए श्रद्धालु, जो भी श्रद्धालु आए उनको मंदिर जो है बिल्कुल साफ़ सुथरा मिले।
Baby, don't be sorry for me, 'cause I just prove history.
भोले बाबा की मूर्ति को साफ करते समय मैं ओम नमः शिवाय कहना कभी नहीं भूलती। और इसी तरह से जय श्री गणेश करते हुए मैंने गणेश जी की मूर्ति को साफ किया। और यहाँ पर मैंने क्या कहा आपको पता ही होगा, मैंने कहा राधे राधे। साईं बाबा के पास जाती हूँ तो मैं कहती हूँ ओम जय साई राम। इसी तरह से जब मैं हनुमान जी के पास जाती हूँ तो मैं कहती हूँ ओम हंग हनुमताय नमः। सारे भगवान की मूर्ति को सफाई करने के बाद मैंने मंदिर की भी सफाई की। मंदिर की सफाई के बाद मैं घर चली गई और शाम की पूजन मैंने घर पर ही किया। उसके बाद मैं अब आपको दूसरे दिन के वीडियो दिखाती हूँ कि मैंने जो ब-, घर पर ही shivling बनाए थे उसे मैंने कैसे विसर्जन किया।
मैंने इस मेरे shivling पर धूप दीप अगरबत्ती दिखा दिया है और अभी तक मैंने अपना फास्टिंग नहीं तोड़ा है। और यहाँ पर मैं जो है अपना shivling को विसर्जित करूँगी। ये क्ले पॉट है और इस पर मैं ड्रेनेज होल को बंद करने के लिए ये पूजा पर ही यूज़ किए गए दिए को उल्टा करके मैं ड्रेनेज होल को बंद कर रही हूँ। और अब मैं मेरे shivling को यहाँ पर इस तरह से विसर्जित कर रही हूँ। ये देखिए, मुझे तो मेरा shivling बहुत ही क्यूट लग रहा है। आपको कैसे लग रहा है कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताइएगा। अब मैंने आराम से मेरे shivling को पॉट पर इस तरह से रख दिया है। अब मैं इस पर डालूंगी मैंने बनाया हुआ मेरा ये सॉइल मिक्सचर। अब जो है मेरा ये सेकुलेंट प्ला, प्लांट गेस्चेरियस को मैं इस पॉट पर मेरे भोले बाबा के पर इस तरह से लगा दूंगी, क्योंकि भोले बाबा को जो है प्लांट हरियाली बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और यहाँ पर मैं कर रही हूँ वाटरिंग और इस तरह से मेरे भोले बाबा सदैव मेरे घर पर ही विराजमान रहेंगे। और जब भी मैं इस प्लांट की केयर करूंगी, इस पर वाटरिंग करूंगी, तो मुझे लगेगा कि मैं अपने भोले बाबा की सेवा कर रही हूं। तो फ्रेंड्स, आज का मेरा वीडियो कैसे लगा कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताइएगा। Okay then, bye bye.